दो तिन दिन पहले ही विख्षिद भारत संकल्प यात्रा ने अपने पचास दिन पूरे किये हैं। इतने कम समय में इस यात्रा से ग्यारा करोड लोगों का जुड़दा यह अपने आप में अभूत्पुर्व है। समाज में अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्तिक तक सरकार खुद पहुंच रही है। उसे अपनी योजनाओं से जोड रही है। विख्षिद भारत संकल्प यात्रा सिर्फ सरकार की नहीं बलकि देश की यात्रा बन चुकी है। सपनों की यात्रा बन चुकी है। संकल्पों की यात्रा बन चुकी है। बरोसे की यात्रा बन चुकी है। और इसलिए तो उसे मोदी की गारंटी वाली गाड़ी बड़े भाव से आज देश का हर छेत्र, हर परिवार अपने बहतर भविश्की उम्मीद के रुप में यह गारंटी वाली गाड़ी देख रहा है। इस यात्रा को लेकर गाहो या शहर हर जगह उमंग है, उत्सा है, विस्पास है। मुंबई जैसा महानगर हो, या मिजोरम का दूर सुदूर का गाव, करगिल के पहाड़ हो, या फिर कन्या कुमारी का समुद्री तट, देश के कोने कोने में मोदी की गारंटी वाली गाड़ी पहुत रही है। जिन गरीब लोगों का जीवन सरकारी योजनाओं का लाप पाने के इंतजार में बिद गया, वो आज एक सार्थक बरलाव देख रहे हैं। किसने सोचा था कि कभी सरकारी कर्मचारी, सरकारी अपसर, ये बाबू और ये नेता लोग खुद गरीब के दरवाजे पर पहुँच कर पूछेंगे कि आपको सरकारी योजनाओं का लाप मिला या नहीं मिला। लेकिन ये हो रहा है और पुरी इमांदार इसे हो रहा है। मोदी की गारंटी वाली गाड़ी के साथ सरकारी दप्तर, जन प्रतिनिदी, देश वास्यों के पास उनके गाउं महले पहुँच रहे हैं। अभी जिन लोगों से मेरी बात हुई हैं, उनके चहरे पर भी इसका संतोज दिख रहा है। अभी जिन लोगों से रहा हैं, skुझ आथ दिखव हैं।